Hello friends, how are you. हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं shalgum ka achar. ये कटे हुए शलगम है मेरे पास। शलगम को धो के साफ करके और फिर छील के उसे हमने मीडियम साइज में काट लिया है, पतला करके। और अब हम इसका अचार बनाएँगे। और पूरे दिन की मैंने इसे धूप दिखाई है, यानी छः सात घंटे की कड़ी धूप में इसे सुखाया है। और ये वजन में आधा किलो है, सूखने के बाद ये आधा किलो रह गए हैं। तो चलिए अब हम अचार बनाते हैं। तो जी अचार बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रखी, उसमें दो बड़े चम्मच सरसों के तेल के गरम कर लिए हैं। काफ़ी तेज़ गर्म हो चुका है। अब बारी है इसमें मसाले डालने की। थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ जीरा, यानी हाफ टी स्पून के आसपास। और हाफ टी स्पून मैं इसमें डाल रही हूँ राई। और ये आठ दस कटी हुई मोटे साइज में काट ली मैंने हरी मिर्ची, आप इसे बारीक भी काट सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये है अचार का मसाला। इसमें मैंने सौंफ, मेथी, जीरा और धनिए को पीस लिया और राई भी, पाँचों चीज़ों को पीस लिया है। ये भी इसी में डालेंगे हम। और इसमें हाफ टी स्पून डाल रही हूँ मैं हल्दी और दो बड़े चम्मच नमक। नमक इसमें थोड़ा तेज रखना है, थोड़ा सा और डाल देती हूँ। और अब इसे थोड़ा सा हिलाना है बस। गैस को मैंने कम रखा है, अभी मसाले डाल रहे हैं हम। तो आधा टीस्पून मैं डाल रही हूँ इसमें लाल मिर्ची, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो और ज़्यादा सारी मिर्ची आप हरी मिर्ची डालें, या फिर हरी मिर्ची को स्किप करना चाहते हैं तो लाल मिर्ची ज़्यादा डाल लें। और एक बड़ा चम्मच मैं यहाँ पे डाल रही हूँ शक्कर। आप शक्कर की जगह गुड़ भी ले सकते हैं, उसे पीस लें या काट लें, या फिर अगर आप गुड़ या शक्कर नहीं डालना चाहते तो चीनी भी डाल सकते हैं। और अगर अचार में मीठा डालने को आप अवॉइड करना चाहते हैं तो मत डालिए, इसे बिना गुड़ शक्कर के, बिना मीठे के बनाइए। और इसमें वन टेबल स्पून के आसपास डालना है हमें विनेगर। और इसी के साथ हम अब डाल रहे हैं अपने कटे हुए शलगम। और इसको मिक्स कर लेना है।
फ्रेंड्स, shalgum ka achar बहुत ज़्यादा स्वाद बनता है, बहुत मज़ेदार और खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो शलगम डालने के बाद इसे दो तीन मिनट के लिए गैस पे पकाना है और अच्छी तरह से मिक्स होता जाएगा। फ्रेंड्स, आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, shalgum ka achar बनाएँ, ज़रूर खाएँ। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। तो लीजिए, तीन मिनट तक इसे मैंने तेज़ आंच पे पका लिया है। इससे ज़्यादा मुझे और नहीं पकाना है। तो अभी गैस को मैं कर रही हूँ बंद और अब इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और ध्यान रहे, इसे ढक के बिल्कुल नहीं पकाना है, ढकना नहीं है अचार को, खुला ही पकाना है। तो लीजिए, हमारा shalgum ka achar बनकर तैयार है। ये ठंडा हो चुका है और अब आप इसे किसी डिब्बे में भरकर बंद करके उसे फ्रिज में रख सकते हैं एक डेढ़ महीने के बाद। लेकिन फ्रिज में स्टोर करने से पहले इसे तीन चार दिन की कड़ी धूप दिखाएं। तीन चार दिन धूप भी दिखाते रहें और इसे खाते भी रहें। ये खाने के लिए तैयार है। तो ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई वीडियो के साथ। बाय।